आज का क्वेश्चन दे रखा है कि दो वेक्टर है, वो परपेंडिकुलर टू ईच अदर है और हमें पॉजिटिव वैल्यू ऑफ़ ए निकालना है, ठीक है? ऐसे क्वेश्चन मैंने पहले भी करा रखे हैं तो क्या क्या दे रखा है? आपको दे रखा है P vector P vector is equal to A I cap plus A J cap ठीक है, प्लस थ्री के कैप ये वेक्टर दे रखा है और एक वेक्टर दे रखा है Q Q is equal to A I cap minus two J cap और माइनस माइनस के कैप, ठीक है। हमें ए की वैल्यू निकालनी है तो आपको फॉर्मूला बताना चाहिए cos theta is equal to dot product of A and Q vector और modulus of in modulus of the dot product, ऊपर ये साइन लगा सकते हो। तो ये तो ये ज़ीरो हो गया, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि नाइन परपेंडिकुलर है तो cos ninety is equal to zero, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा। तो नीचे की वैल्यू लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब इसका डॉट प्रोडक्ट कर दो तो A into A A square हो गया, ये इस तरफ गया तो क्या हो गया, माइनस माइनस टू ए हो गया, ठीक है, इन दो माइनस टू ए और ये क्या हो गया माइनस थ्री, ठीक है, माइनस थ्री। तो आप सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आएगा, A square minus three A plus A minus three, तो ज़ीरो करा तो A bracket A minus three plus one A minus three, तो zero is equal to A plus A plus one into A minus three, तो ए की ए वैल्यू तो आ गई माइनस ए का ही माइनस वन और ए का ही थ्री, तो हमें पॉजिटिव वाली डालनी थी तो A is equal to three, ये आपका आंसर है क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू यही है, तो A is equal to three ये आपका करेक्ट आंसर होगा। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, सारे डाउट क्लियर करा देंगे हम। Okay, so bye bye and have a nice day. <coughs>